पहले कौन उठेगा?
भाग्यवान उठ जाओ। कोई बैल बजा रहा है, लगता है दूध वाला आ गया है।
मैं ही उठूं सब चीज के लिए। जिस दिन से इस घर में आई हूँ अपनी मर्जी से सो भी नहीं सकती हूँ। इतने लोग हैं इस घर में, लेकिन उठना मुझे ही होगा। कोई मेरी जगह एक दिन उठ जाए तो पहाड़ी टूट जाएगा जैसे। रूपा बड़बड़ाते हुए दूध लेती है और कमरे में आकर संजय से कहती है, अब मुझसे ये सब नहीं होता, मेरी भी उम्र हो चली है।
अरे भाग्यवान, तुम्हें कौन उठने को कहता है? मेरी माँ की तो एक ही बहू थी, तुम्हारे दो दो बेटे हैं, दो दो बहुएं आएंगी, वो उठेगी, फिर तुम आराम करना।
हम्म, कह तो दिया तुमने बड़ी आसानी से, बेटों की शादी होगी तब ना बहू आएगी।
अरे तो कर दो अब उनकी शादी, उम्र भी तो हो गई है उनकी अब।
रूपा कमर कसकर अपने दोनों बेटों के लिए लड़की देखने के लिए जुट जाती है और खुली आंखों से सपने देखना शुरू कर देती है। बहू आ जाएगी, फिर मैं बस आराम करूंगी, सुबह आराम से देर तक सोऊंगी, आराम से उठूंगी, कोई मुझे उठाने वाला नहीं होगा। तभी संजय आकर रूपा को हिलाता है।
भाग्यवान, खुली आंखों से सपने मत देखो।
हम्म, आप तो जल रहे हैं मुझसे। इस साल मैं अपने दोनों लाडलों की शादी करके ही रहूंगी। रूपा को अजय और विजय के लिए कविता और खुशबू पसंद आ जाती है और वो उनकी शादी करवा देती है। कुछ दिनों तक तो सब कुछ सही चलता है और रूपा को लगता है कि उसने जंग जीत ली है। लेकिन एक रोज कविता खुशबू से कहती है, मेरी तो नींद ही पूरी नहीं हो रही, रोज इतनी सुबह उठ जाती हूँ। खुशबू, कल से तुम उठकर दूध ले लेना और पूरे घर में झाड़ू भी लगा लेना।
भाभी, मैं तो रोज जल्दी ही उठ रही हूँ। मैंने तो सोचा कि आपको कह दूंगी उठने को, मुझे भी तो आराम चाहिए ना।
हाँ, तुमने तो गजब कर दिया, इतने दिनों से मैं ही तो दूध ले रही हूँ।
अच्छा, तो झाड़ू कौन लगा रहा है? वो नहीं दिखा आपको? मैं नहीं उठने वाली अब, किसी को कोई कदर ही नहीं है, भला मैं ही क्यों करूँ सब?
अरे तुम छोटी हो मुझसे, इतना भी समझ नहीं है तुम्हें। जिठानी हूँ मैं तुम्हारी।
देवरानी हूँ मैं आपकी, आप ही बड़ी बहन बनकर मेरी जगह उठ जाया करो, मैं चली।
अगली सुबह रोज की तरह दूध वाला डोरबेल बजाता है, लेकिन दोनों कविता और खुशबू में से कोई भी दरवाजा नहीं खोलती। दूध वाला बैल पर बैल बजाता रह जाता है। आवाज से तंग आकर रूपा उठकर दूध लेती है और गुस्से में चिल्लाकर दोनों बहुओं से कहती है, एक मैं थी जिसने कभी अपनी सास को काम तक करने नहीं दिया, और एक मेरी दो महारानी बहुएं हैं जिनसे बिस्तर नहीं छूटता। अब से चाहे कोई मर भी जाए, मैं उठकर दूध नहीं लेने वाली। तुम दोनों अपना समझो कैसे कौन क्या करेगी।
दोनों बहुएं चुपचाप सब सुन लेती है और कुछ नहीं कहती। फिर दोनों की दोनों अपने कमरे में जाकर सो जाती है। न घर की साफ सफाई करती है और ना ही बाकी का कोई काम। अगले दिन फिर दूध वाला आता है और बैल बजाना शुरू कर देता है, लेकिन मजाल है कि दोनों में से कोई दरवाज़ा खोल दे। दोनों कविता और खुशबू अपनी नींद लेती रहती है और रूपा भी ठान लेती है कि वो भी नहीं उठेगी। घर की औरतें जब नहीं उठती तो आखिर में संजय उठकर दूध लेता है और अपने बेटों से कहता है,
लगता है बाहर के साथ साथ घर भी हमें ही देखना होगा।
लग तो मुझे भी यही रहा है। कल से घर गंदा पड़ा है और रात में भूखे ही सोना पड़ा। ये तीनों पता नहीं क्या चाहती है, ऐसा क्यों कर रही है?
इनकी छोड़ दो, इनके हिसाब से चलेंगे तो घर में कोई काम नहीं होगा, हम तो भूख से ही मर जाएंगे। आज से दूध मैं ले लूँगा और फिर सब्जियां और फल लाने बाजार चला जाऊंगा। अजय तुम सुबह का झाड़ू पोछा कर लेना और विजय नाश्ता बना लेना।
दोनों अजय और विजय संजय की बात में सहमति देते हैं और घर के कामों में जुट जाते हैं और काम में फंसने के कारण उनका ऑफिस छूट जाता है।
अरे छोटे, आज की ऑफिस तो छूट गई और बर्तन धोना अभी भी बाकी है और ये लोग तो अभी तक नहीं उठ रही। भैया मुझे तो लग रहा है कि हमारी ऑफिस अब रोज छूटने वाली है इनके चक्कर में। वैसे भी इतना थकने के बाद कौन ही ऑफिस में काम कर पाएगा।
अजय, विजय और संजय दिन भर घर के कामों में लगे रहते हैं, लेकिन रूपा, कविता और खुशबू को जरा भी शर्म नहीं आती। वो तीनों आराम से उठती हैं और खा पीकर घूमने निकल जाती है। एक दूसरे से कंपटीशन करने के चक्कर में वो तीनों इतना नीचे गिर जाती है कि उन्हें खुद समझ में नहीं आता। कुछ दिनों तक यूं ही चलता है और एक दिन संजय दुखी होकर रूपा से कहता है,
इस घर का सत्यानाश होने से अब कोई भी नहीं रोक सकता। बहुओं को आए हुए दिन ही कितने हुए हैं, लेकिन तुम्हें तो समझना चाहिए, तुम भी उनकी तरह कर रही हो।
रहने दीजिए, आप ना बस मुझे ही गलत बता सकते हैं। कुछ दिनों तक काम पर न जाने से अजय और विजय दोनों की नौकरी छूट जाती है और संजय तो पहले से ही रिटायर हो चुके हैं। महीना बीत जाने के बाद अब घर में पैसे की किल्लत होने लगती है।
मुझे पाँच हजार रुपये चाहिए, बहुत दिन हो गए पार्लर गए हुए।
मेरे पास पैसे नहीं है, अब तो मेरी नौकरी भी चली गई है।
क्या नौकरी चली गई है?
उधर खुशबू विजय से कहती है,
कल मैं मायके जा रही हूँ, मुझे कुछ पैसे चाहिए। मेरे पास इस वक्त जहर खाने के लिए भी पैसा नहीं है। तुम्हारी हरकतों के कारण लगता है मैं किसी दिन रोड पर खड़ा मिलूंगा। नौकरी तो चली गई है, लगता है अब झाड़ू पोछा ही करना लिखा है उम्र भर। क्या सच में नौकरी चली गई?
अगले दिन रोज की तरह सुबह डोरबेल नहीं बजता, क्योंकि दूध वाला पैसे ना मिलने पर दूध देना छोड़ देता है। डोरबेल ना बजने पर आज तीनों जल्दी उठ जाती है। उधर घर में एक दाना राशन ना होने के कारण संजय, अजय और विजय आपस में बातें करते हैं और रूपा, कविता और खुशबू ये सब सुन रही होती है।
लगता है आज भूखे ही सोना पड़ेगा, घर में एक दाना राशन नहीं है। कोई अब हमें उधारी भी नहीं देगा, पहले का ही हमारा पैसा बाकी है तो भला कोई क्यों ही दे।
संजय की आंखें भर आती है और वो कहता है,
मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि ऐसा दिन भी देखना पड़ेगा। ये सब मेरे कारण हुआ है। ना मैं तुम दोनों की शादी की बात करता और ना ही ऐसी लड़कियां इस घर में आती।
ये सुनकर तीनों को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और रोते हुए रूपा, कविता और खुशबू कहती है,
हमें माफ कर दीजिए, अब से हम जल्दी उठेंगे
और घर का सारा काम भी करेंगे। लोग सही कहते हैं, जिस घर की औरतें बिगड़ जाए, खराब हो जाए, उस घर को कोई नहीं बचा सकता।
आप दोनों नौकरी वापस ज्वाइन कीजिए, मैं और खुशबू घर संभाल लेंगे। इस बार किसी को शिकायत का मौका नहीं मिलेगा।
देर आए दुरुस्त आए।
कम से कम अकल तो आई इन्हें। मुझे लगा था कि ये लोग नहीं सुधरने वाले।
अजय और विजय वापस से नौकरी पकड़ लेते हैं और कविता और खुशबू एक अच्छी बहू की तरह घर की जिम्मेदारी संभाल लेती है और रूपा भी जल्दी उठकर बहुओं के काम में हाथ बटाने लगती है।